C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तु थे कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक बबर अली अनीज तारुफे शायर बबर अली अनीज पैदाइश 1802 वफाथ 1874 मीर बबर अली नाम अनीज तखल्स था फैदाबाद में पैदा हुए अनीज के अजदाद दिहली के रहने वाले थे उनके पर दादा मीर गुलाम हुसैन जाहिक दिहली की तबाही के बाद अपने बेटे मीर हसन के साथ दिहली छोड़कर फैदाबाद चले आए थे मीर अनीज का मुताला वसी था अर्बी और फार्सी में अच्छी दस्टगाह रखने के साथ साथ वो उन तमाम उलूम से खातिर ख्वाह वाकिफ थे जो उस जमाने में राइश थे कुरान और हदीथ, अरूज, मंतक, फलस्फा, तिब, रमल वगएरा सब में उन्होंने अच्छी इस्तिदाद बेहम पहुँचाई थी इनके इलावा वो फन सिपह गिरी और फन शेह सवारी से भी बहूबी वाकिफ थे अनीस एक कादिरुल कलाम शायर और माहिर फनकार थे जबान पर उन्हें बेपनाह गुद्रत हासिल थी लफ़ों के इन्तिखाब और इस्तेमाल में उनका कोई जवाब नहीं था वो एक बात को कई कई धंग से अदा करने में माहिर थे मरसिये के इलावा रुबाई की सिन्फ में भी अनीस ने गेर मामूली काम्याबी हासिल की थी पेश है बबर अली अनीस की एक रुबाई गुल्शन में फिरूं के सैर सहरा देखूं या मादनों कोहो दश्तो दरिया देखूं हर जा तरी कुदरत के हैं लाखों जल्वे हैरा हूं के दो आखों से क्या-क्या देखूं अनीस मश्क लफजो मानी मादन कान कोह पहाड दश्त जंगल जा जगा गौर करने की बात इस रुबाई में अनीस ने बाग, सहरा, जंगल, पहाड और दरिया का जिक्र करते हुए बताया है कि जिधर देखिये अल्ला की गुदरत नजर आती है इनसान हैरान है कि वो अपनी दो आखों से क्या-क्या देखे मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक गुलशन में फिरूं के सैरे सहरा देखूं से शायर की क्या मुराद है नमबर दो कुदरत के जल्वों की कसरत ने शायर पर क्या असर डाला है अमली काम इस रुबाई में कुछ ऐसे अलफाज आए हैं जिनके दर्मियान वाउ का इस्तमाल हुआ है जैसे मादनो को हूँ दो लफजों के इस तरह मिलाने वाले हर्फ वाउ को हर्फ अत्व कहते हैं आप ऐसी पांच तराकीब लिखिए जिन में हर्फ अत्व का इस्तमाल किया गया हो